देश में शुक्रवार को कोरोना Vaccination का एक नया रिकॉर्ड बन गया है। सरकार के मुताबिक भारत में 27 अगस्त तक एक करोड़ से ज्यादा लोगों को टीके लगाए गए हैं। 16 जनवरी को Vaccination ड्राइव की शुरुआत के बाद सबसे ज्यादा लोगों का ये टीकाकरण हुआ है। इसके साथ ही देश में Vaccination कवरेज बासठ करोड़ को पार कर चुका है। हेल्थ मिनिस्ट्री के मुताबिक सबसे ज्यादा अट्ठाईस लाख बासठ हजार टीके लगाकर यूपी पहले नंबर पर रहा। इसके बाद कर्नाटक में दस लाख उन्यासी हजार और महाराष्ट्र में नौ लाख चौरासी हजार डोज लगवाए गए। कोविन पोर्टल के अनुसार 16 अगस्त को बानवे लाख डोज लगे थे, तो वहीं 25 अगस्त को चौरासी लाख लोगों का टीका लगाया गया था, जबकि 26 अगस्त को देश में 24 घंटे में उन्यासी हजार, माफ कीजिएगा, बीते 24 घंटे में कई टीके लगाए गए। इससे ये आंकड़ा इकसठ करोड़ 22 लाख के पार पहुंच गया है। इस उपलब्धि पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया पर लिखा कि आज रिकॉर्ड Vaccination हुआ है। एक करोड़ की संख्या को पार करना एक अहम उपलब्धि है। टीका लगवाने वालों और इस अभियान को सफल बनाने वालों को बधाई। Vaccination पर बने टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप एनटीएजीआई के चीफ डॉक्टर एन के अरोड़ा ने कहा कि तिरसठ हजार Vaccination सेंटर के साथ हम कोरोना Vaccination के एक करोड़ से ज्यादा डोज देने में सक्षम हैं। हम एक ही दिन में स्विट्जरलैंड जैसे देशों का Vaccination कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि लगातार इस बात पर जोर दिया जा रहा है, फिर चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, कि ज्यादा से ज्यादा Vaccination हो, जल्द से जल्द दोनों डोज लोगों की कंप्लीट हो, ताकि हम इस बीमारी को जड़ से मात दे पाएं, क्योंकि इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है इस बीमारी से बचने का। और इसी की बात को ध्यान में रखते हुए अब लोगों में भी काफ़ी उत्साह है वैक्सीन को लेकर और लगातार समय-समय पर वैक्सीन के लिए लोग पहुंच रहे हैं। हालांकि वैक्सीन की कमी की खबरें भी लगातार बीच-बीच में सामने आती रही हैं, लेकिन सरकारें अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रही हैं कि समय पर डोज उपलब्ध करवाई जा सके, ताकि हम समय रहते, अ, Vaccination कंप्लीट कर और इस बीमारी को मात दे सकें। एक दिन में सबसे ज्यादा टीके लगाकर भारत में एक नया रिकॉर्ड कायम हुआ है। एक करोड़ की संख्या को पार करना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। एक नया रिकॉर्ड देश में Vaccination का कायम हुआ है। एक दिन में, मतलब बीते 24 घंटे में एक करोड़ से ज्यादा टीके लगाए गए हैं।